हेलो गाइस, आपका स्वागत है आप सभी के YouTube channel clear civil exam में। इस वीडियो में जो आने वाले यूकेपीसीएस, bpsc, uppcs और upsc lekhpal वीडियो जितने भी आपके वनडे एग्जाम है और सिविल सर्विस एग्जाम है जिसमें कि Modern History आती है, उन सभी के लिए आपके लिए मैं ये वीडियो लाया हूँ। इसमें आपको जितनी टाइमलाइन है, जितना वन लाइनर आता है Modern History का, वन लाइनर ही ज़्यादा आता है आपका स्टेट पीसीएस में और जो स्टेट लेवल के एग्जाम होते हैं lekhpal और वीडियो वगैरह, उन सब के एग्जाम के लिए मैं आपको इस वीडियो में सारी जो इम्पोर्टेंट टाइमलाइन हुई है सबको कवर कराऊंगा। तो हम चलते हैं फर्स्ट सबसे इम्पोर्टेंट इवेंट पर। सबसे फर्स्ट इम्पोर्टेंट इवेंट हुआ था 1498 में। 1498 में सबसे इम्पोर्टेंट इवेंट हुआ था। 1498 में वास्को दा गामा आया था इंडिया में, इंडियन कोस्ट कैलिकट में आया था ये वास्को दा गामा। 1600 में क्या हुआ था? 1600 में ईस्ट इंडिया कंपनी, जो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी है, वो इस्टेब्लिश हुई थी। British East India company establish हुई थी 1600 में। और 1667 में क्या हुआ था? फ्रेंच कम आए थे। 1667 में फ्रेंच आए थे। आपसे ऑर्डर भी पूछ लेते हैं बहुत सारे एग्जाम में, सबसे पहले कौन आया था? तो सबसे पहले आपके आए थे पुर्तगालीज, पुर्तगालीज आए थे सबसे पहले, फिर आए थे आपके इंग्लिश आए थे, फिर आपके डट, डच आए थे, फिर आपके आए थे डेन्स, उसके बाद आपके आए थे फ्रेंच। ये आपका ऑर्डर था जो इंडिया पे जो यूरोपियन कंपनीज आई थी उसका ऑर्डर ये है। फर्स्ट ऑफ ऑल आपका पुर्तगीज आए थे, फिर इंग्लिश आए थे, फिर डच आए थे, फिर डेन्स आए थे, फिर फ्रेंच आए थे। तो ये रहा। नेक्स्ट है आपका 1717 में क्या हुआ था? 1717 में आपका हुआ था जो फर्रुखसियार था उसने फरमान इशू किया था ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को ट्रेडिंग करने के लिए। देख दोस्तों, इस वीडियो में ज़्यादा एक्सप्लेन नहीं करूँगा, ये वन लाइनर वीडियो रहेगा। आप एग्जाम देने जा रहे हैं तो आप इससे जल्दी आपको रिवीजन करना है Modern History, तो आप इस वीडियो से कर सकते हैं जो फैक्चुअल चीज़ है। तो इसमें मैं ज़्यादा एक्सप्लेन नहीं करूँगा वन लाइनर में। नेक्स्ट इम्पोर्टेंट जो सब जो Modern History में सबसे इम्पोर्टेंट टाइमलाइन मानी जाती है 1757। 1757 में क्या हुआ था आपका? बैटल ऑफ प्लासी हुआ था। बैटल ऑफ प्लासी 1757 में हुआ था। उसके बाद 1760 में क्या हुआ था? Battle of Wandiwash. Battle of Wandiwash किसमें हुआ था आपका? English versus French.
फ्रेंच में हुआ था आपका बैटल ऑफ वांडीवाश। और आपका सत्रह सौ इकसठ में क्या हुआ था? सत्रह सौ इकसठ में आपका थर्ड बैटल ऑफ पानीपत हुआ था। सत्रह सौ चौंसठ में बैटल ऑफ बक्सर, ये सबसे इम्पोर्टेंट माना गया है आपका बक्सर का युद्ध। ये इसलिए इम्पोर्टेंट माना गया है क्योंकि इसी युद्ध के बाद इंडिया, यूरोपियन कंपनी और मेनली ब्रिटिश कंपनी की ये सिद्ध हो गया था कि आने वाले समय में यही राज करेगी इंडिया पे, क्योंकि इसमें एक तरफ अवध का रीजन था, अवध, अवध था, बंगाल था, बिहार था और अकेले ईस्ट इंडिया कंपनी थी। तो इन तीनों जो थे, तीनों लोगों को किसने हरा दिया था? ईस्ट इंडिया कंपनी ने हरा दिया था। तो ये इंडिया के लिए सबसे इम्पोर्टेंट टाइमलाइन रहा है बैटल ऑफ बक्सर। उसके बाद आपका सत्रह सौ अट्ठानवे से निन्यानवे तक क्या रहा है आपका? फोर्थ एंग्लो मैसूर वार। इसी मैसूर वॉर में, एंग्लो मैसूर वार में टीपू सुल्तान मारा गया था। ये कब हुआ था? सत्रह सौ अट्ठानवे से निन्यानवे के बीच में। उसके बाद क्या हुआ है? अठारह सौ दो में क्या हुआ है? अठारह सौ दो में फीमेल फोर्टिसाइड तो इलीगल बोल दिया गया है, जो मतलब गर्भ में जो बच्चियों को मार दिया जाता था उसको इलीगल बता दिया, फीमेल फोर्टिसाइड को इलीगल बता दिया अठारह सौ दो में। अठारह सौ दो में एक और घटना हुई, क्या हुई घटना? Peshwa accepted subsidiary alliance. Peshwa लोग थे जो, उन्होंने सब्सिडरी अलायंस को एक्सेप्ट कर लिया था अठारह सौ दो में। सब्सिडरी अलायंस तो आप लोग जानते ही होंगे, जो जितने भी ये आपके प्रोविंस थे और जितने भी आपके प्रिंसली स्टेट थे उनको ब्रिटिश का डोमी, ब्रिटिश की जो पैरामाउंसी थी वो एक्सेप्ट करनी थी। तो ये था आपका सब्सिडरी अलायंस। अठारह सौ तीन और चार में क्या हुआ था? ये आपका सेकंड एंग्लो मराठा वार अठारह सौ तीन चार में हुआ है। अठारह सौ सत्रह और, और अठारह सौ अठारह में हुआ है आपका थर्ड एंग्लो मैसूर वार। फिर आपका अठारह सौ सत्रह में हुआ है पे, पैका रिवॉल्यूशन इन उड़ीसा। ये आपका कब हुआ है? अठारह सौ सत्रह में पैका रिवॉल्यूशन इन उड़ीसा। और अठारह सौ अठारह में क्या हुआ है आपका मराठा पेशवा, जो मराठा पेशवा का डिजॉल्व, मराठा पेशवा डिजॉल्व कब हुआ है? अठारह सौ अठारह में। अठारह सौ उनतीस में आपकी सती एबलोस हुई है। सती एबलोस ये आप राजा मोहन राय थे, उनकी वजह से आपकी सती एबलोस हुई थी अठारह सौ उनतीस में। ये आपको डेट पूछ सकते हैं, सती एबलोस कब हुई थी? ये अठारह सौ उनतीस में आपकी सती एबलोस हुई थी। अठारह सौ छप्पन में आपका विडो रीमैरिज एक्ट आया था। अठारह सौ सत्तावन में जो सिपाही म्यूटनी, ब्रिटिश वाले सिपाही म्यूटनी बोलते हैं, लेकिन हम लोग सिपाही म्यूटनी नहीं, हम लोग इसे फर्स्ट वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस बोलते हैं।
अठारह सौ अट्ठावन में आपका जो ब्रिटिश क्राउन था ईस्ट वो आ गया था मैन उसमें। ईस्ट इंडिया कंपनी चली रही थी और जो ब्रिटिश था, जो मेन ब्रिटिश पार्लियामेंट के हाथ में आपका पूरा इंडिया का हैंडओवर आ गया था। अठारह सौ सतहत्तर में वर्नाकुलर प्रेस एक्ट आया था। इसमें जो जितने भी आपके लोकल न्यूज़पेपर थे उनको राइट दे दिया था लोकल न्यूज़ छापने का, लेकिन इसे रिपील कर दिया था पाँच साल बाद अठारह सौ बयासी में। और उसके बाद आपका अठारह सौ पचासी में इंडियन नेशनल कांग्रेस की स्थापना हुई थी। अठारह सौ पचासी में, अठारह सौ पचासी में आपकी इंडियन नेशनल कांग्रेस बनी थी। ए ह्यूम थे जो इटावा के जो आई एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर थे, जिलाधिकारी, उन्होंने ही अठारह सौ पचासी में इंडियन नेशनल कांग्रेस की स्थापना की। अठारह सौ इक्यानवे में इंडियन काउंसिल एक्ट अठारह सौ इक्यानवे आया। 1903 से 1905 तक जो मॉडरेट थे उन्होंने anti Bengal partition movement lead किया था। और फिर जुलाई 1905 में क्या हुआ था, इसमें बंगाल पार्टीशन अनाउंस कर दिया था ब्रिटिश ने। और अक्टूबर 1905 में क्या हुआ था, Bengal partition came into being, ये मतलब इन्होंने लागू कर दिया था बंगाल पार्टीशन अक्टूबर 1905 में। आपका 1905 से 1908 में क्या हुआ है, इसमें जो एक्सट्रीमिस्ट थे उन्होंने जो स्वदेशी मूवमेंट चल रहा था ब्रिटिश के अगेंस्ट उसको लेट दिया था। उस टाइम मॉडरेट तो ढीले हो गए थे, उन लोगों लोगों के बीच में उनका इतना वो रहा नहीं था, लेकिन जो एक्सट्रीमिस्ट आए थे उस टाइम थे उनका पीपल्स को सपोर्ट हो रहा था, पीपल सपोर्ट कर रहे थे एक्सट्रीमिस्ट को। तो उसी टाइम जो स्वदेशी और बॉयकॉट मूवमेंट किया था वो एक्सट्रीमिस्ट ने लेड किया था। 1907 में ही आपका जो सूरत सेशन कांग्रेस का हुआ था, सूरत सेक्शन ऑफ कांग्रेस, इसी में आपके जो मॉडरेट गरम और नरम दल थे वो स्प्लिट हुए थे। 1909 में आपका मॉडरेट मिलो मिंटो रिफॉर्म आया है, यही रिफॉर्म की वजह से पाकिस्तान की स्थापना हुई है। जो ये नींव मानी जाती है वो यही रिफॉर्म था जिसमें थे सेपरेट इलेक्टोरेट फॉर मुस्लिम्स लागू किया था। 1911 में आपका जो बंगाल पार्टीशन है उसको कैंसिल कर दिया था। 1911 में आपकी जो कैपिटल थी वो कोलकाता से दिल्ली आई थी। 1915 में गांधी जी रिटर्न किए थे इंडिया में 1915 में। 1917 में चंपारण सत्याग्रह आया था। चंपारण सत्याग्रह कब हुआ था?
आपका 1917 में। ये क्वेश्चन बहुत bpsc में पूछते हैं, कब हुआ था चंपारण सत्याग्रह, और ये पूछ लेंगे चंपारण, खेदा और होम रूल और इनका क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर बताइए, तो आपको डेट याद होना इसमें बहुत ज़रूरी है। 1918 में आपकी खेड़ा सत्याग्रह और अहमदाबाद मिल स्टार्ट आपका 1918 में हुआ था। पहला, पहले आपका खेड़ा सत्याग्रह हुआ था, उसके बाद आपकी अहमदाबाद, अहमदाबाद मिल स्टार्ट हुई थी। 1916-18 में आपकी होम रूल मूवमेंट हुआ था, और उसके बाद 1916-18 में क्या हुआ था आपका, तो आपकी ये 1916-18 में home rule movement by Tilak and Annie Besant 1916-18 में। 1916 में आपका जो कांग्रेस और लीग का जो पैक्ट हुआ था उसे लखनऊ पैक्ट बोलते हैं, वो आपका कब हुआ था? 1916 में। और 1916 में ही जो एक्सट्रीमिस्ट थे उनको वापस में कांग्रेस में शामिल कर लिया था, री एडमिटेड। और 1918 में आपका रॉलेट एक्ट पास हुआ था। अब चलते हैं नेक्स्ट पर। 1918 में आपका रॉलेट सत्याग्रह आया है। 1919 में आपका गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919 मोन्ट, मॉन्टफोर्ड रिफॉर्म जिसे बोला जाता है। 1919 में आपका जलियांवाला बाग मैसेकर हुआ है। 1919 में ही आपका जो कांग्रेस सेशन था वो हुआ है, जिसमें थे स्वराज एज गोल, स्वराज को अपना गोल बनाया था कांग्रेस ने। 1920 से 1922 के बीच में आपका चला है non cooperation and Khilafat movement. और आपका 1928 में चौ-, साइमन कमीशन अपॉइंटेड हुआ था। 1929 में ही लाहौर सेशन हुआ है। पूर्ण स्वराज की भी मांग इसी सेशन में हुई थी, इसी में रेजोल्यूशन पास हुआ था पूर्ण स्वराज था 1929 में। और 26 जनवरी 1930 को हम पूर्ण स्वराज दिवस मना, मनाया था हम लोगों ने, इसलिए हम लोग 26 जनवरी 1950 को फर्स्ट बार रिपब्लिक डे मनाया था इसी की वजह से। 1930 से 1931 के बीच में आपका सिविल डिसोबिडियंस मूवमेंट आया था, हुआ था इंडिया में स्टार्ट। 1931 में 1931 में आपका दिल्ली पैक्ट हुआ था गांधी जी और इरविन के बीच में। और दिसंबर 1931 में आपका सेकंड राउंड टेबल फेल्ड हो रही थी आपकी। 1932 में आपका कम्युनल अवार्ड और पूना पैक्ट साइन हुआ था। और उन्नीस दिसंबर 1931 से 34 के बीच में आपका second phase of civil disobedience movement आया था। जो सेकंड फेज था वो आपका आया था 1931 से 1931 से 34 के बीच में।
1935 में आपका गवर्नमेंट ऑफ इंडिया आया था, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935, इसको ही आपका मिनी कॉन्स्टिट्यूशन बोला जाता है। 1936 में आपका काउंसिल एंट्री बाय कांग्रेसमैन हुआ था। उन्नीस सौ उनतालीस में आपका वर्ल्ड वॉर सेकंड स्टार्ट हुआ था, कांग्रेस मिनिस्ट्री रिजाइन, और इसी टाइम कांग्रेस की जो मिनिस्ट्री थी वो रिजाइन कर दिया था। 1940 में ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसके बाद से जो क्रोनोलॉजी में आपसे हर कंपटीशन में पूछते हैं कि अगस्त ऑफर कब आया था, पाकिस्तान रिजोल्यूशन, तो ये आपको ध्यान से पढ़ना है। 1940, अगस्त 1940 में क्या आया था, अगस्त ऑफर बाई लॉर्ड लिनलिथगो। 1940 में आपका पाकिस्तान रेजोल्यूशन आया है, लेकिन ये अगस्त के बाद आया है 1940 में पाकिस्तान रेजोल्यूशन। 1941 में आपका इंडिविजुअल सत्याग्रह लॉन्च हुआ है। इंडिविजुअल सत्याग्रह लॉन्च आपका कब हुआ है, 1941 में। और 1942 मार्च में कब हुआ है आपका जापान, क्या हुआ है, Japan reach to Rangoon after covering whole South East Asia, ये आपका 1942 में हुआ है। मार्च 1942 में क्या आया है, ये आपका क्रिप्स मिशन आया है। मार्च 1942 में क्या आया है, क्रिप्स मिशन आया है। और उसके बाद क्रिप्स मिशन आया है मार्च में। अगस्त 1942 में ही आया है आपका अगस्त रिवॉल्यूशन और क्विट इंडिया मूवमेंट। 1945 में आपका लॉर्ड वेवेल और शिमला कॉन्फ्रेंस हुई है। 1945 में आपका सी गोपालचारी फार्मूला हुआ है। ये मैंने इसमें डेट इसलिए नहीं डाली है तो फिर ज़्यादा फैक्चुअल हो जाता है, लेकिन आपको जो क्रोनोलॉजी में उससे आपको ये याद रखना, पहले लॉर्ड वेवेल और शिमला कॉन्फ्रेंस हुई थी, उसके बाद सी राजगोपालचारी फार्मूला आया है, उसके बाद आपका देसी लियाकत फैक्ट आया है, उन, उसके बाद आपका election to central and provincial assembly declare हुआ है। 1946 में आपकी जो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली थी जिसने कॉन्स्टिट्यूशन बनाया था वो कॉन्स्टिट्यूट हुई थी। उन्नीस सौ जून 1946 में cabinet mission accepted by both, जो मुस्लिम लीग और कांग्रेस ने दो एक्सेप्ट किया था कैबिनेट मिशन प्लान। और फरवरी 1947 में आपका जो क्लेमेंट एटली स्टेटमेंट आया है, और माउंटबेटन प्लान आपका जून 1947 में आया है। इंडिपेंडेंस ऑफ इंडिया एक्ट आपका 1947 में आया है, और इंडिया बीकम इंडिपेंडेंट अगस्त 15 अगस्त 1947 को आपका इंडिया इंडिपेंडेंट हुआ है। तो ये गाइस फुल क्रोनोलॉजी रही मॉडर्न इंडिया की। तो ये मैंने अपना कम से कम टाइम में पूरी मॉडर्न इंडिया को टर्मोलॉजी के मैनर में कवर करने की कोशिश की है। अगर गाइस आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें और जो भी आपके दोस्त तैयारी कर रहे हैं उनको इस चैनल को शेयर करें। धन्यवाद।